दोस्तो आज की इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं कि गूगल पर आप जो भी चीजों को सर्च करते हैं उस सर्च हिस्ट्री को हम कैसे डिलीड करें जी हाँ दोस्तों आप Google के अंदर में कुछ ऐसे उटपटांग चीज़ों को सर्च करते हैं जो आप चाहते हो कि आपका फोन अगर कोई ले ले तो उसे यह ना पता चले कि Google पर हमने क्या क्या चीज़ को सर्च किया है वैसे में अगर आप Google के सर्च हिस्टरी को अगर डिलीड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे आज की इसे वीडियो में हम आपको बताएंगे तो दोस्तों अगर आप नहीं जानते हो जानना चाहते हो कि गूगल की सर्च हिस्ट्री कैसे डिलीड होती है तो उसके लिए हमारे इस वीडियो को पूरा देखो और वीडियो हेलफुल लगे तो वीडियो को एक लाइक और चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो अब आईए दोस्तों बताती हैं कि गूगल पर आप जो भी चीजों को सर्च करते हो उसके सर्च हिस्ट्री को आखिर हम कैसे डिलीड करें तो देखिए दोस्तों अगर गूगल के सर्च हिस्ट्री को अगर आपको डिलीड करना है तो उसके लिए आप लोगों को करना क्या है कि आपकी फोन की अंदर में एक Google आइकन होता है और आपकी फोन में एक Google का एपलिकेशन होता है जो हर फोन के साथ ही आपको मिलता है आप देख सकते हो यह है Google का एपलिकेशन है आपको इस Google application पर click करना है अब दोस्तों जैसे ही Google application पर click करोगे आपका Google application कुछ इस प्रकार से होगा यहाँ corner में logo होगा इस logo पर click करना है जैसे दोस्तों click करोगे तो आपको यहाँ पर देखोगे कि search history का एक option देखने को मिलेगा इस search history पर आपको click कर देना है अब दोस्तों जैसे ही सर्च के हिष्ट्री पर आप क्लिक करोगे दोस्तों जब से आपने फोन लिया है तब से लिकर आज तक आपने गूगल पर क्या क्या चीजों को सर्च किया है डेट बाइज आप लोगों को यहाँ पर सर्च में दिख जाएगा 23 अक्टूबर को देखिए मैंने यह चीज सर्च किया था 20 अक्टूबर को यह चीज सर्च किया था यानि कोई भी चीज अगर आपने सर्च किया है तो इस तरीके से पूरी हिष्ट्री दिख जाएगी अगर आप यहाँ पर कोई उल्टी सीधी चीज भी सर्च किये होंगे तो भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा वैसे में अगर आप चाहते हो कि इस history को हम delete करना तो इस तरीके से आप एक-एक करकर भी delete कर सकते हो इस जो cut का निसान है उस पर click करोगे तो एक-एक करकर delete हो जाएगा लेकिन इसको आप permanently delete करना चाहते हो तो यहाँ पर आप देखो का option है अगर आप आज का आज का delete करना चाहते हो तो delete today वे click कर देना है करने के बाद में आपका जो भी आज आपने search किया था वह आज का delete हो जाएगा उसी तरीके से delete custom range है select करकर delete करना है तो यहाँ delete custom range को select करे delete all time यानि कि पूरा ही history delete करना है तो delete all time को set करे यहाँ पर auto delete का भ देखोगे कि 18 मंथ का set है तो आप अपने हिसाब से इसको चाहते हो कि 3 महिने के बाद automatic history delete हो जाये तो 3 मंथ पे click कर सकते हो और चाहते हो कि नहीं automatic delete हो जाये तो यहाँ पर down to delete activity का option है इस पर click करकर आप लोगों को next कर देना है होगा क्या दोस्तों कि जैसे ही confirm करोगे तो सार history delete हो जाएगा तो इस तरीके से आप Google के search history को delete कर सकते हो तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बता रहे थे कि Google की search history कैसे delete की जाती है वीडियो helpful लगी तो वीडियो को like और चनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा